हेलो स्टूडेंट्स, आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है College Knowledge Chemistry Classes में। आज हम देखने वाले हैं CG SET Exam के बारे में। इस वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में एनालिसिस देखेंगे CG SET Exam का Preparation Strategy क्या होना चाहिए और आपका क्या क्या गलती नहीं करना है हमें और cut off Marks कितना जा सकता है, साथ ही साथ सिलेबस को भी देखेंगे। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि 2024 में पूरा चांसेस है कि assistant Professor का वैकेंसी आएगा, है ना। अगर assistant Professor का वैकेंसी आएगा तो उससे पहले एक बार या कम से कम एक बार, एक या दो बार तो होता ही है ना, कम से कम एक बार cg set के एग्जाम जरूर कंडक्ट कराएगा cgvyapam। क्योंकि जब कभी भी assistant Professor का वैकेंसी आता है, प्रीवियस ईयर में हम लोग देखे हैं, उससे पहले गवर्नमेंट के द्वारा cgvyapam के द्वारा cg SET Exam जरूर कंडक्ट कराया जाता है। तो 2024 में अगर वैकेंसी आने का पूरे चांसेस हैं तो cg set के एग्जाम भी होने के चांसेस है ना। तो जिनका भी अगर cg set qualified है या फिर नेट क्वालिफाइड है तो उनके लिए तो प्रॉब्लम नहीं है, वो लोग डायरेक्टली assistant Professor का वैकेंसी को फिलअप कर सकते हैं, भर सकते हैं। बट जिनका अभी भी सेट या नेट क्वालिफाइड नहीं है उनको एक अच्छा मौका है कि वो cg set का प्रिपरेशन अभी से अगर स्टार्ट कर देते हैं आप, तो आप आसानी से आप assistant Professor के वैकेंसी में अपीयर हो सकते हैं। तो इसके लिए हमें एक सिस्टमेटिक वे में cg set को समझना पड़ेगा, है ना, set exam के पैटर्न को समझना पड़ेगा, तब जाकर के आपको क्या होगा, आसानी से आपको उसको क्वालिफाई करने में थोड़ा आसानी हो सकता है, है ना। तो जो आज इस वीडियो लेक्चर में हम लोग देखेंगे कि cg SET Exam का सिलेबस के बारे में समझेंगे और साथ ही साथ आप cut off Marks को भी देखेंगे कि कितना cut off Marks previous year में गया था, 2018 2019 जो cg set के एग्जाम हुआ था उसके बारे में एनालिसिस करेंगे, है ना। जैसे मैंने एक चार्ट प्रिपेयर कर दिया है, यहाँ पर टेबल के फॉर्म में मैंने बना दिया है। तो इससे पहले cg SET Exam को हम लोग समझने से पहले थोड़ा इसका पैटर्न को देख लेते हैं, है ना, कि पैटर्न इसका होता क्या है। तो जैसे सिंपल से आपको पता है cg SET Exam का कराने वाला कौन है, cgvyapam के द्वारा एग्जाम कंडक्ट कराया जाता है। इसमें दो पेपर्स होते हैं, पेपर वन और पेपर टू, है ना, पेपर वन और पेपर टू, दो पेपर आपको देने पड़ेंगे। तो पहला पेपर होता है 50 क्वेश्चंस, 50 इंटू टू, दो मार्क्स का होता है, तो 100 मार्क्स का आपका पहला पेपर होता है जो जनरल एप्टीट्यूड होता है, रीजनिंग एप्टीट्यूड वो सब होता है, इसको भी समझने वाले हैं अभी। और जो सेकंड पेपर होता है वो 100 मार्क्स का होता है, वो सॉरी 100 क्वेश्चंस होते हैं 2 मार्क्स का, तो 200 हो गई। टोटल 300 मार्क्स का आपका cg SET Exam होगा। और देखो पेपर वन और पेपर टू दोनों एक ही दिन होता है, एक ही दिन आपको दोनों पेपर देना है, है ना। बट इन दोनों पेपरों के बीच में 30 मिनट्स का एक गैप रखा जाता है, ब्रेक रखा जाता है, मतलब आपको 30 मिनट्स का ब्रेक दिया जाता है। अभी तक 2018 और 2019 जो assistant Professor का cg set का जो एग्जाम हुआ था उसमें तो यही पैटर्न फॉलो किया गया था। बट अभी हो सकता है कि अभी वाले में अगर अभी वाला सेट हो तो आपको लगातार 3 घंटे दिया जा सकता है, है ना, पेपर को सॉल्व करने के लिए। बट उससे कोई प्रॉब्लम होने वाला नहीं है, जो भी पैटर्न आपको दिया जाएगा उसके अकॉर्डिंग बनाना है। तो दो, 2018 और 2019 का पैटर्न ही मैक्सिमम चांसेस है कि व्यापम के द्वारा कराया जाएगा। तो जो पेपर फर्स्ट है मैं बता दिया रीजनिंग एप्टीट्यूड का होता है, और जो पेपर सेकंड है, है ना, ये पूरा आपका होता है सब्जेक्टिव, ये होता है आपका सब्जेक्टिव। जिस भी सब्जेक्ट में आप ईयर हो रहे हैं आप cg SET Exam में, है ना, तो उसके बेस पे आपको 100 क्वेश्चन मिलेगा और हर क्वेश्चन 2 मार्क्स होगा। एक पॉइंट आप याद रखेंगे, एक पॉइंट और याद रखेंगे, नो निगेटिव मार्किंग, इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होता है, निगेटिव मार्किंग यहाँ पर नहीं होता है। पूरा आप सभी क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करके आना है, टिक लगा करके आना है, ऑब्जेक्टिव टाइप होता है, ये भी पता है आपको, एमसीक्यू क्वेश्चंस होते हैं, है ना। तो ये इसका बेनिफिट्स है कि नेगेटिव मार्किंग नहीं होता है, तो जो cut off marks है वो मिनिमम 10 से 20 नंबर तो थोड़ा हाई रहता है नॉर्मल अगर इससे देखेंगे तो, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो आपको 4 से 5 क्वेश्चन तो आप टिक मारेंगे तो सही होने के चांसेस रहता है, है ना। तो ये हो गया पेपर को हम पैटर्न को समझ लिए हम लोग, ये हो गया। अब हम लोग देख लेते हैं थोड़ा cut off marks को प्रीवियस ईयर का, देन उसके बाद हम स्ट्रेटेजी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी पे आएंगे कि कैसे हम इसको क्रैक करना है, कैसे हम प्रिपरेशन करें। तो देखिए यहाँ पर 2018 का मैंने लिखा है, 2018 और 2019 ये CG SET Exam का है, है ना। CG SET Exam का एक cut off marks था, किसके द्वारा जारी किया गया था, cgvypapam के द्वारा जारी किया गया है, वहां से मैंने लिया है। अब इसका अगर आपको इसको पीडीएफ चाहिए तो मैं इसका लिंक में लिंक दे दूंगा, है ना, जहां से आप डाउनलोड कर पाएंगे, या फिर टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दूंगा जहां पर उसको मैं अपलोड कर दूंगा। तो आप टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेंगे, टेलीग्राम चैनल, है ना, जिससे आपको अपडेट मिलता रहेगा, जिसमें प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन हो गया, सिलेबस हो गया, मैं पूरा उसमें आपको सेंड कर दूंगा, ठीक है। इस सब का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक। अब देख लेते हैं 2018 में CG SET Exam का cut off marks कितना कितना गया था। सबसे पहले हिंदी सब्जेक्ट का देख रहे हैं आप, है ना, हिंदी सब्जेक्ट में दिख रहा है आपको 159 जनरल में था और आपका ओबीसी में कितना था, 151 था। वैसे सेम देखो यहाँ पर 2019 में देखेंगे तो 156, तो लगभग सेम है, है ना। अगर देखो 300 मार्क्स का आपका Question Paper था, अगर उसमें 159 आया है, मतलब लगभग आपको 50 कितना हो जाएगा, 53%, है ना, 53% आपको उस क्वेश्चन को सॉल्व करना था, मतलब 53% आप अगर मार्क्स ले आए थे, है ना, 300 में 159 मार्क्स अगर आप ले आएंगे तो इससे क्या हो गया था, आप क्वालिफाइड हो गए थे जनरल कैटेगरी में। तो वैसी सब कैटेगरी वाइज यहाँ पे मैंने लिखा है, देखो 405 कैंडिडेट टोटल कैंडिडेट क्वालिफाई हुए थे हिंदी में 2018 में, इधर कितना थे 422 कैंडिडेट क्वालिफाई हुए थे। तो ऐसी देखिए पॉलिटिकल साइंस है, इंग्लिश है, इकोनॉमिक्स है, अब सभी सब्जेक्ट यहाँ पर देख सकते हैं टेबल में, है ना। यहाँ पे पूरा कट अप डिसाइडेड है जो भी है। तो इस बेस पे हम ये कंक्लूजन लगा सकते हैं कि लगभग आपको 300 मार्क्स में अगर 150 मार्क्स आप रख रहे हैं तो आपको क्या हो जा रहा है, लग आप क्वालिफाइड हो जा रहे हैं। ये नॉर्मल तौर पे मैं देख रहा हूँ, है ना, लगभग। बट आपको अभी कंपटीशन हाई होने की वजह से अब क्या करना पड़ेगा, अगर ये 150 160 में अगर क्वालिफाइड हो जा रहे थे, आप 2018 या 2019 में क्वालिफाइड हो गए हैं, तो अभी आप कम से कम 20 मार्क्स इंक्रीज कर दें, है ना। अगर आपको सेफ जोन में चलना है तो 20 मार्क्स इसमें इंक्रीज कर देते हैं, तो 180 से लेकर के अगर आप 190 मार्क्स रखते हैं, 180 से लेकर के 190 मार्क्स अगर आपका आ रहा है तो आपका चांसेस रहेगा और क्वालिफाई होने का।
क्या रहेगा, क्वालिफाई होने का चांसेस रहेगा। क्योंकि देखो मैक्सिमम जो भी सब्जेक्ट का आप देखना चाहे अपने अकॉर्डिंग देख लीजिए, जो भी सब्जेक्ट है आपका ना, फिजिकल साइंस हो चाहे इन्फॉर्मेशन या लाइब्रेरी साइंस। देखो अब यहाँ पर लाइब्रेरी साइंस के अलग से एग्जाम होता है, है ना, लाइब्रेरियन का अलग से एग्जाम निकलता है, उसमें भी ये क्वालिफाइड मांगा जाता है। जैसे इसमें फिजिकल एजुकेशन है, फिजिकल एजुकेशन ये वाला सेकंड लास्ट, ये स्पोर्ट्स ऑफिसर लोगों के लिए है, तो जो स्पोर्ट्स ऑफिसर होते हैं उनके लिए फिजिकल एजुकेशन का क्वालिफिकेशन मांगा जाता है, तो उसमें सेट क्वालिफाइड होना चाहिए, है ना। फिजिकल साइंस, फिजिकल एजुकेशन और सॉरी ये वाला जो लास्ट वाला है ये फिजिकल एजुकेशन है, ठीक है। फिजिकल साइंस ऊपर में है, ये क्या है, ये फिजिकल एजुकेशन याद रखना है। तो ऊपर वाला क्या है, फिजिकल साइंस मतलब फिजिक्स, केमिकल साइंस मतलब केमिस्ट्री के लिए होता है, मैथमेटिकल साइंस मैथ्स के लिए होता है। वैसे लाइफ साइंस बायो वालों के लिए लाइफ साइंस, चाहे बॉटनी, जूलॉजी, अब जिस भी सब्जेक्ट में हो, है ना, बायोटेक्नोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, सब किसमें देते हैं, लाइफ साइंस में देते हैं। तो ये मैं रफली एक कटअप का एक टेबल मैंने बना दिया था, इसको आप एनालिसिस कर लें, आप देख लें अपने अकॉर्डिंग, है ना, जो भी सब्जेक्ट्स के अकॉर्डिंग आपको देखना है। तो एक मैं रफली आपको एक इसके बेस पे एक एनालिसिस करके मैं बता रहा था कि लगभग अगर जनरल कैटेगरी से भी हैं आप, है ना, जनरल कैटेगरी से हैं आप, तो आपको 160 से लेकर के अभी क्वाली 18-19 में क्या होता है, 150 से लेकर के 160 मार्क्स अगर था आपका, तो आपको लगभग क्वालिफाइड थे आप जनरल कैटेगरी से, है ना। अब इसमें से 10-20 आप नीचे कम कर लेंगे तो आप ओबीसी हो गया कि एससी हो गया कि एसटी हो गया, अब उसके अकॉर्डिंग आप देख लेंगे कैटेगरी वाइज, ठीक। बट अभी क्या है, कंपटीशन हाई हो चुका है। अगर कंपटीशन 2024 की बात करें तो बहुत हाई है ना, आजकल बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं, तो आपको 160 से लेकर के अब 180 तक आपको लाना पड़ेगा, या फिर ऐसा समझ लीजिए कि 180 से लेकर के 190 तक आपको स्कोर करना होगा। कितना लाना होगा, 180 से अगर 190 आप स्कोर कर लेते हैं तो आप सेफ जोन में रहेंगे, है ना, सेफ जोन में रहेंगे क्वालिफिकेशन होने के लिए, क्वालिफाइड हो जाएंगे। जो 2018 और 2019 में 150 से लेकर के 160 के बीच में जिनका मार्क्स आ रहा था वो लगभग जनरल कैटेगरी से क्वालिफाइड हो गए हैं। चाहे सभी सब्जेक्ट के एवरेज की बात कर रहा हूँ मैं, है ना, कुछ कुछ सब्जेक्ट में ज़्यादा भी गया है तो पेपर पे भी डिपेंड करता है वो, बट क्या करना है मैक्सिमम केस में ऐसा देखा गया है, है ना। तो अब आपको क्या करना है, 180 से लेकर के 190 मार्क्स आपको 300 में लाना होगा, तब जाकर के आप सेफ जोन में रहेंगे, आप आसानी से क्वालिफाइड हो जाएंगे। अब 180 190 मैं जनरल कैटेगरी के लिए बोल रहा हूँ, तब इसमें 10-15 नंबर, 10 से 15 नंबर कम करके अपने कैटेगरी हिसाब से आप इसको एनालिसिस कर सकते हैं, जो भी कैटेगरी में आप एग्जाम में अपीयर होने वाले हैं। बट आप कोशिश करिए कि जनरल कैटेगरी से ही, मतलब जनरल कैटेगरी में जितना नंबर चाहिए उतना नंबर लाने का ट्राई करिए, जिससे आपको आसानी से आपको टेंशन नहीं होगा एग्जाम देने के बाद कि मेरा क्वालिफाई होगा कि नहीं होगा, ठीक। तो ये तो हो गया मार्क्स को लेकर के, cut off marks को, इसको आप एनालिसिस अपने से करेंगे, है ना, देख लेंगे एक बार जो भी यहाँ पे कट ऑफ सभी सब्जेक्ट का यहाँ पर लिखा हुआ है, ये 2018 और 2019 CG SET Exam का है। साथ ही साथ मैंने कितने कैंडिडेट क्वालिफाइड हुए थे इसको भी मैंने लिख दिया यहाँ पे, देखो, है ना, कितने कैंडिडेट क्वालिफाइड, टोटल कैंडिडेट, टोटल क्वालिफाइड दोनों में, तो एक रफली आइडिया आपको मिल जाएगा कितना कैंडिडेट क्वालिफाइड हुए थे, ठीक है। अब हम लोग देख लेते हैं हमें क्या क्या ध्यान रखना है, कैसे हम पेपर वन और पेपर टू का स्ट्रेटेजी हम फॉलो करते हैं। तो उससे पहले हम क्या करेंगे, पेपर वन का एक सिलेबस देख लेते हैं। पेपर टू मैं पहले बता दिया हूँ, है ना। पेपर वन का सिलेबस हमें देखना है। तो देखो पेपर वन का सिलेबस ये है, पेपर वन का सिलेबस। पेपर वन में पहले भी बोला था जनरल एप्टीट्यूड होता है, टीचिंग एप्टीट्यूड। ये देखो सबसे पहला सेक्शन होता है टीचिंग एप्टीट्यूड, जिसमें टीचिंग के बारे में nature, objective, characteristics, basic requirements, learners correct, ये सब क्या सिलेबस है। ये आपको यूजीसी नेट, यूजीसी जो नेट एग्जाम कंडक्ट कराता है उसका पेपर फर्स्ट होता है, है ना। यूजीसी नेट मतलब ये आर्ट्स और कॉमर्स वालों के लिए, साइंस वालों के लिए C S I R NET होता है तो उसमें जनरल एप्टीट्यूड नहीं होता है, रीजनिंग बस होता है, है ना। टीचिंग एप्टीट्यूड या Research Aptitude ये सब नहीं पढ़ते हैं साइंस वाले। तो आपको जो यूजीसी नेट देते हैं उनके पास ये बुक तो हो गई यूजीसी नेट पेपर फर्स्ट के लिए जो आता है, है ना, उसमें टीचिंग एप्टीट्यूड, Research Aptitude सब मिल जाएगा आपको। तो वहीं से सिलेबस है डायरेक्टली, चाहे रिसर्च के बारे में हो, meaning, characteristics of types, steps of research, method of research, ये सब मिलेगा आपको यूजीसी नेट एग्जाम में के पेपर फर्स्ट के लिए एक जो बुक आता है उसको आप खरीद सकते हैं, उसके बेस पे पढ़ें इसको, है ना। और साइंस वालों, साइंस वालों को मैं बता दिया हूँ कि उन, उनको भी क्या करना पड़ेगा, यूजीसी नेट का पेपर फर्स्ट का आपको उसको देखना पड़ेगा, पढ़ना पड़ेगा। तो ये हो गया। उसके बाद रीडिंग कंप्रहेंशन आपको एक पैसेज दिया जाएगा इसमें, है ना, उसके बेस पे आपको क्वेश्चंस किया जाएगा। ये आसान होता है, इसको बनाया जा सकता है। आपको पैसेज को पढ़ना है, उसके बाद इसको आंसर देना है। कम्युनिकेशन, ये भी सेक्शन इंपॉर्टेंट रहता है, है ना। Nature, characteristics, types, barriers, effective classroom, ये सेक्शन से क्वेश्चंस आते हैं और ये आसानी से आपको पढ़ेंगे तो बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा कम्युनिकेशन के बारे में, उसका बैरियर्स हो गया इफेक्टिव क्लासरूम के लिए। उसके बाद है reasoning, number series, letter series, codes, relationship. इसमें जो रिलेशनशिप हो गया, क्लासिफिकेशन हो गया, ये सब जो है आसान, आसानी से आपको रीजनिंग आप ये सब पढ़ सकते हैं ना, अगर एक बुक को फॉलो करते हैं मैथमेटिकल सेक्शन का ही ये। वैसी लॉजिकल रीजनिंग हो गया आपका, तो देखो डायग्राम के थ्रू जो आता है, है ना, डाई, उसके बाद है सिंपल डाई, डायग्रामेटिक रिलेशनशिप हो गया, विन, वेन डायग्राम बोलते हैं, एनालिटिकल रीजनिंग। तो आप इस वर्ड को अगर आप डायरेक्टली यूट्यूब में सर्च करेंगे क्लिक करके, है ना, तो आपको बहुत सारे अलग-अलग ट्रिक मिलते चला जाएगा कि कैसे इसको सॉल्व करना है और इसके, इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस भी मिलेंगे। तो आप उसके अकॉर्डिंग आप प्रिपरेशन अगर सब्जेक्टिव या सिलेबस के अकॉर्डिंग पूरा कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको आसानी हो जाता है पढ़ने के लिए, ठीक है। उसके बाद है डाटा इंटरप्रिटेशन में देखिए सोर्स इंटरप्रिटेशन ऑफ डाटा हो गया, है ना, graphical representation, mapping of data, तो ये सब क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलते हैं। आईटी सेक्शन में देखते हैं, ये इंपॉर्टेंट है ICT, है ना, ये भी आपको मीनिंग जाना है, एडवांटेज डिसएडवांटेज, जैसे देखो लिखा है बेसिक्स ऑफ इंटरनेट ईमेलिंग, तो इसमें सॉफ्टवेयर हो गया, हार्डवेयर हो गया, है ना, इंटरनेट का अलग अलग यूज हो गए, ईमेल, ईमेल जो होता है हम ईमेल करते हैं उसके बारे में पूछा जाता है। तो जनरल एब्रीविएशन जैसे कि एच टी एम एल का फुल फॉर्म क्या होता है, आपका आईपी का क्या होता है, इंटरनेट प्रोटोकॉल, तो इस टाइप से जनरल एब्रीविएशन मतलब बहुत सारे वर्ड्स आपको मिल जाएंगे। तो मैंने इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का तो वीडियो मैंने बनाया है, मेरे ही चैनल पे इसको देख सकते हैं आप। और साथ ही साथ मैंने इसका भी बना दिया है Research Aptitude का, Research Aptitude का भी मैंने क्वेश्चंस का सॉरी videos मैंने बनाकर अपलोड कर दिए हैं, तो इसको भी आप देख सकते हैं, ठीक है। अब थोड़ा इन्वायरमेंट के बारे में भी पूछा जाता है, देखिए people and environment interaction, pollution के बारे में पूछा जाता है, तो ये सब थोड़ा थोड़ा आपको पढ़ना पड़ेगा। तो इसके लिए मैं सिंपल से बोलूँगा। और ये भी देखिए, दे हायर एजुकेशन सिस्टम है ना, आपका हायर एजुकेशन जो एम एच आर डी है उसके बारे में पूछा जाता है, ठीक है, M H R D ministry of human and resource development और ये सब चीज़ें हैं, ठीक। तो आपको करना क्या है, मैं इस पूरे सिलेबस को पेपर वन के पूरे सिलेबस के लिए आपको कहाँ से मिलेगा, यूजीसी नेट, मैं अभी बता भी दिया हूँ ऊपर में, एक बार याद याद दिला देता हूँ। यूजीसी नेट का पेपर वन का देख लेना, एक बुक खरीद के आप इसको पढ़ेंगे पूरा डिटेल में, जिसमें सब चीज़ मिल जाएगा आपको, है ना, और थोड़ा क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे तो ये पेपर आपको आसानी से बनाया जा सकता है। अब हम थोड़ा बात कर लेते हैं कि क्या अप्रोच होना चाहिए, हमें कितना क्वेश्चन अटेम्प्ट करना चाहिए, है ना, उसके बेस पे देखिए। अब मैं बता दूं आपको, अगर हमारा 50 क्वेश्चन है, क्या होना चाहिए, देखिए पेपर वन के लिए, पेपर वन के लिए हमारा प्लान क्या होना चाहिए, यहाँ पे लिखते हैं प्लान। मैं आसानी से आपको बताऊंगा कि 180 से लेकर 190 मार्क्स आप कैसे पहुंच सकते हैं, है ना। तो देखिए पेपर वन अगर आप पूरे सिलेबस को कंप्लीट करते हैं, पूरे पूरे सिलेबस को अगर आप कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको क्या हो जाएगा, 25 से लेकर के 30 क्वेश्चंस आपसे बन जाएंगे। जब पूरे सिलेबस को आप पढ़ के जाएंगे, क्योंकि क्वेश्चंस के लेवल उतना हाई भी नहीं होता है कि आपसे 25 क्वेश्चंस ना बने। मान लेते हैं 25 क्वेश्चंस भी आपसे बन जाता है, है ना, जो कि सही सही मतलब 50% मैं बात कर रहा हूँ, 50%, क्योंकि 50 क्वेश्चंस होते हैं, 50 क्वेश्चंस में अगर आपको 25 क्वेश्चंस भी आपसे बन रहा है, अगर आप पूरा सिलेबस पढ़ के जाते हैं तो, तो कितना मार्क्स हो गया, 50 मार्क्स आपका ऐसे ही आ गया, आपने पढ़ा उसके बेस पे। और जो मान लो 25 क्वेश्चन तो आपने सॉल्व कर, जो 25 क्वेश्चन बचा है उसको भी निगेटिव मार्किंग है नहीं, तो आपको क्या करना पड़ेगा, टिक तो लगाना ही है, है ना, चूज आपको टिक लगाना पड़ेगा क्योंकि निगेटिव मार्किंग तो होता नहीं है। तो मान लेते हैं इस 25 क्वेश्चंस में 7 टू 10 क्वेश्चन भी आपका सही हो जाता है, कितना हो जाता है, 7 टू 10, मान लेते हैं 7 8 क्वेश्चन मान के चलते हैं। अगर आप 25 क्वेश्चंस को टिक लगा रहे हैं, कुछ रीजन से ही लगाएंगे, है ना, कुछ थोड़ा सोच समझ के ही लगाएंगे, तो उसके में 7 टू 8 क्वेश्चन आपका सही हो जाता है तो कितना हो जाएगा, अगर 7 लेके चले तो 7 इंटू टू आपको हो जाएगा 14। तो उधर से 50 आ चुका है और 14 आ चुका, कितना हो गया 64। तो लगभग आपका 60 से 70 नंबर आपका आ जाता है पेपर वन से, अगर आप नॉर्मल सिलेबस को बस कंप्लीट कर लेते हैं पेपर वन का तो।
क्लियर है ये? क्योंकि देखो यहाँ पर मैं एक चीज़ और बता दूं, जैसे 25 क्वेश्चन मैंने बोला, आपको बोला कि आपको पता होता है तो उसका 50 मार्क्स, और जो 25 क्वेश्चन बचा है ना, तो होता क्या है, व्यापम कोई भी पेपर अगर कंडक्ट करा रहा है तो ऐसा नहीं है कि ए, एक ही ऑप्शंस को पूरे पेपर में डालेगा, है ना। जो ए बी सी डी अगर चार ऑप्शंस है तो चारों का वेटेज इक्वल होता है, लगभग इक्वल होता है। तो अगर 25 में को हम डिवाइड करते हैं चारों में तो लगभग सिक्स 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 तो आएगा ही, है ना। तो अगर आप मान लेते हैं जो 25 क्वेश्चन आपसे नहीं बना था उसका सबको ए ए भी अगर आप टिक लगा देते हो, अगर ए ए भी टिक लगा देते तो लगभग चांसेस है कि सिक्स क्वेश्चन तो आपका सही होने का चांसेस है, क्योंकि निगेटिव मार्किंग तो है नहीं, आपको टिक तो सबको लगाना है। तो इस एक इस, एक पैटर्न हम फॉलो कर सकते हैं, इसलिए मैंने बोला ना कि सिक्स टू सेवन क्वेश्चन आपका सॉल्व, सिक्स टू सेवन या एट क्वेश्चन लगभग आपका सही होने का चांस है, या ट्वेंटी तो सिक्सटी से सेवेंटी नंबर आपको मिल जाएगा पेपर वन से। ये हो गया रफली एक, अगर आप सिलेबस पूरा कंप्लीट करके जाते हैं तो। दूसरा देखते हैं पेपर टू में, इसके लिए भी मैं एक बता रहा हूँ आपको सिंपल सा। पेपर टू का प्लान क्या होना चाहिए, देखो हंड्रेड क्वेश्चन है, अगर आप सिलेबस को पढ़े हैं, जितना आपसे हो पाया है उतना पढ़े हैं, सिलेबस कंप्लीटेड है, तो आपको पता है हंड्रेड में हंड्रेड क्वेश्चन तो टफ नहीं होता है, उसमें से फिफ्टी क्वेश्चंस मेरे को लगता है ईजी होता है, फिफ्टी क्वेश्चन ईजी होगा। उसके बाद थर्टी क्वेश्चंस आपको मीडियम दिखेगा, मीडियम है ना, और ट्वेंटी क्वेश्चंस आपका थोड़ा हार्ड होगा, ट्वेंटी क्वेश्चंस क्या होगा, थोड़ा हार्ड होगा। तो फिफ्टी क्वेश्चन जो इजी है ये तो आपसे बनना ही चाहिए। अगर फिफ्टी क्वेश्चन आप बना लेते हैं तो कितना हो गया आपका, इंटू टू कर देते हैं तो आपका हो गया ये हंड्रेड मार्क्स। और अगर इस मीडियम से, है ना, मीडियम में हार्ड, चलो हार्ड को छोड़ देते हैं, हार्ड हमसे नहीं बन रहा है, मान लो कुछ क्वेश्चन है जो हार्ड नहीं बना, मीडियम से अगर दस क्वेश्चन भी हम सही बना लेते हैं तो कितना हो जाएगा, दस दूनी बीस, तो एक सौ बीस नंबर तो आप इससे ही ला सकते हैं मिनिमम। मैं बता रहा हूँ, देखो फिफ्टी क्वेश्चन है, फिफ्टी क्वेश्चन बहुत ईजी था, ये अगर हमसे बनता है, मान लेते हैं फोर्टी फाइव ही बना, फिफ्टी का फिफ्टी नहीं भी बना, तो इसमें ऊपर नीचे हो सकता है ना, जो मीडियम में थर्टी क्वेश्चन है उसमें से लगभग टेन या फिफ्टीन भी बन सकता है, आपसे ज़्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है। तो एक रफली मैं लेके चल रहा हूँ कि जो फिफ्टी क्वेश्चन इजी वाला पैटर्न है, इजी क्वेश्चन है, वो तो आपसे बनने ही चाहिए अगर आपको क्वालिफाइड होना है सेट एग्जाम में, तो फिफ्टी क्वेश्चन जो ईजी रहता है, फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन, वो तो आपसे बनना चाहिए, उसमें हंड्रेड मार्क्स आपको मिलना चाहिए। उसके बाद मीडियम और हार्ड से आप दस क्वेश्चन भी बना लेते हैं, जो मीडियम क्वेश्चन है थर्टी क्वेश्चन लगभग, और ट्वेंटी क्वेश्चन जो हार्ड क्वेश्चन है, है ना, जो टफ क्वेश्चन है, उससे अगर आप दस क्वेश्चन भी बना लेते हैं तो आपका स्कोर कितना हो जा रहा है, वन ट्वेंटी हो जा रहा है। ठीक है, तो पेपर टू में आपको वन ट्वेंटी अप्रॉक्स मिल रहा है और पेपर वन में सिक्सटी टू सेवेंटी।
सिक्सटी टू सेवेंटी मैंने ऊपर में लिखा था, है ना? तो कितना हो गया ये, जोड़ेंगे तो 180 से लेकर के 190 के करीब आपका नॉर्मल स्कोर चला जाएगा सेट एग्जाम का। ठीक आया समझ? क्योंकि हम इस चीज़ को फोकस नहीं करते हैं कि कैसे हम कौन से क्वेश्चंस को सॉल्व करना चाहिए। हम 100 क्वेश्चंस देखते हैं, हमें लगता है कि पूरा हम अपने सब्जेक्ट में ही पूरा सभी क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेंगे, बट पॉसिबल नहीं है। क्योंकि होता यह है कि हर क्वेश्चन हर से नहीं बनेगा, हर लोगों से एक एक जने, एक ही जने से मतलब सभी क्वेश्चंस नहीं बन पाते। उसमें इजी होता है, इसमें थोड़ा मीडियम होता है, टफ होता है, तो उसके अकॉर्डिंग हमें डिसीजन लेकर के बनाना है। और निगेटिव मार्किंग तो नहीं है ना, मैं पहले भी बोला हूँ निगेटिव मार्किंग नहीं है, मतलब आपको इतने पेपर वन में अगर 50 क्वेश्चंस हैं आपके, अगर 45 भी बन रहे हैं इजी में, तो पाँच पाँच का चांसेस भी तो है निगेटिव मार्किंग का, वो टिक लगने का, सॉरी मतलब एक्स्ट्रा क्वेश्चन अगर हम अटेम्प्ट करते हैं तो उसका चांसेस भी है। एक बार और एनालिसिस कर लेते हैं, जैसे कि मैंने बोला था 50 क्वेश्चंस, 50 में आपका मान लो 50 बन गया या 45 बना सही है ना, और वैसे इसमें बाकी 30 और प्लस 20 में अगर आप सबको टिक लगाएंगे तो 10 क्वेश्चन सही नहीं होगा क्या? आराम से सही होगा। मैं पहले भी बता दिया हूँ कि व्यापम हर एक ऑप्शंस के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस को डिजाइन करता है, है ना। ऐसा नहीं है कि एक ही, मैं पहले ही बोला कि एक ही क्वेश्चंस सॉरी एक ही सभी में ए ए ए या फिर बी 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 आपको नहीं मिलेगा, आपको सब मिक्स रहेगा उसमें, है ना। लगभग 25 25% सभी ऑप्शन का उसमें वेटेज होता है। तो इस पैटर्न से हम सॉल्व करेंगे तो 120 और साठ सत-, 60 से 70 नंबर हम पेपर फर्स्ट में ला रहे हैं तो 180 से लेकर के 190 मार्क्स आपका आ जा रहा है। अब इतने अगर आप ले आते हैं तो आप जनरल कैटेगरी से क्वालिफाइड हो जाएंगे CG SET Exam को। ये हो गया प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी, मैंने बता दिया कैसे आपको पढ़ना है। अब, अब हम देख लेते हैं इसमें कुछ कुछ चीज़ें हैं जो मिस्टेक करते हैं, वो मिस्टेक हमें नहीं करना है। मिस्टेक क्या क्या करते हैं जिसको सुधार के रखना है हमें। पहला तो यह है कि हम पेपर वन को नेग्लेक्ट करते हैं, पेपर वन को नेग्लेक्ट कर देते हैं, ये हमें नहीं करना है। हम पेपर वन को नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। पेपर वन को जब तक आप सिलेबस को पूरे पढ़ के नहीं जाएंगे पेपर वन का भी, आप CG SET क्वालिफाइड होना आपके लिए थोड़ा प्रॉब्लम होगा, टफ होगा, क्योंकि पेपर वन इसमें क्या है, बहुत वेटेज है, है ना, हंड्रेड मार्क्स का है इसमें, और जिसमें से बीस से तीस क्वेश्चन मैंने जैसे बताया कि आपको सॉल्व करना उतना भी टफ नहीं होता है। तो आपको, क्योंकि आप अगर पेपर वन को छोड़ रहे हो तो कोई दूसरा तो पढ़ ही रहा है उसको, उस, है ना, तो उसका क्वालिफाइड होगा। इसलिए पेपर वन को नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हैं। पेपर वन का सिलेबस आपको कंप्लीट करके ही जाना है। अब इसमें आपको सिक्सटी टू सेवेंटी मार्क्स लेना भी है, है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, पेपर वन को नेग्लेक्ट नहीं करना है। दूसरा ये है कि पेपर टू को नेट लेवल का प्रिपरेशन नहीं करना है। क्या होता है नेट लेवल का? अब हम जो नेट का एग्जाम देते हैं, यूजीसी नेट हो या फिर आपका सीएसआईआर नेट हो, उसमें बहुत टफ टफ क्वेश्चंस आते हैं। तो हम क्या करते हैं, पेपर टू को हम सोचते हैं कि पूरा हम ही सब क्वेश्चंस को बना देंगे, है ना। हम नेट लेवल का क्वेश्चंस का प्रिपरेशन करने लगते, पढ़ना है आपको नेट लेवल का, बट थोड़ा कुछ चीज़ें टफ है जिसको आप छोड़ सकते हो, क्योंकि सेट में डायरेक्टली उससे क्वेश्चंस नहीं आता है, है ना। सेट का क्वेश्चन थोड़ा पैटर्न थोड़ा थोड़ा नॉर्मल होता है, उतना हार्ड भी नहीं होता है कि वो नेट लेवल के एकदम हाई फाई जाओ। प्रीवियस ईयर का नेट के क्वेश्चन आप सॉल्व करेंगे, क्या करेंगे, प्रीवियस ईयर का नेट का क्वेश्चन तो आपको सॉल्व करना ही पड़ेगा, क्योंकि डायरेक्टली व्यापम कभी कभी क्या होता है, नेट का जो प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन को सीधा एग्जाम में डाल देता है CG SET Exam में, तो पढ़ना है। बट कभी कुछ कुछ टॉपिक ऐसे हैं जो नेट तक आपको नहीं जाना है, कुछ चीज़ें हैं जो आपको अपने उसके अकॉर्डिंग प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर को देखो आप, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में आपको आइडिया मिल जाएगा कहाँ से क्वेश्चन कितना टफ लेवल को उठाया गया है, है ना। कभी कभी हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एनालिसिस नहीं करते हैं, फिर हम सोचते हैं कि पूरा हम पढ़ लिए बहुत, एक टॉपिक को बहुत डिटेल में पढ़ लेते हैं, उससे क्वेश्चन आया ही नहीं, आया तो फिर ऊपर ऊपर से आ गया। तो जाना है नेट लेवल तक, बट उतना भी आपको नेट के क्वेश्चंस को बस प्रीवियस ईयर को सॉल्व कर लो जहां तक हो पा रहा है, और आप सिंपल सा पढ़ो, है ना। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को जरूर देखो सेट का उसके बेस पे, और साथ में ये भी देखो, क्योंकि होता यह है कि हम नेट लेवल का अगर हम प्रिपरेशन कर लेते हैं, है ना, हम नेट का क्वेश्चन कोई ज़्यादा ही दिन भर हम सॉल्व कर रहे हैं, तो हमारा मन ये हमारा माइंड सेट ये हो जाता है कि हम 70 से 80 क्वेश्चन हम सॉल्व कर लेंगे CG SET का, और हम सोचते हैं कि इसी के बेस पे हम क्वालिफाइड हो जाएंगे, बट ये पॉसिबल नहीं है। कोई भी एग्जाम हो, 100 क्वेश्चंस में आपको 60 से 70% ही मैक्सिमम सॉल्व कर पाओगे आप, खासकर सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो होते हैं, है ना। साइंस की बात करें, कॉमर्स की बात करें, है ना, आर्ट्स में भी थोड़ा बहुत पॉसिबल है, हिस्ट्री पॉलिटिकल साइंस थोड़ा कट ऑफ ऊपर जाता है इसीलिए उसमें पॉसिबल है, बट साइंस की बात करूं मैं तो 60 टू 70% ही क्वेश्चन आप सॉल्व हो पाता है कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का, सब्जेक्टिव की बात करें हम तो, है ना। तो आपको क्या करना है, इसको एकदम पेपर टू को ज़्यादा पढ़ने के चक्कर में होता यही है कि हम पेपर वन को नेग्लेक्ट कर देते हैं। अब पेपर वन को अगर आप नेग्लेक्ट करोगे तो CG SET Exam क्वालिफाई होना थोड़ा टफ हो जाएगा। तो इसलिए मैं बताया ना, जो स्टडी मैंने बताया है कि कितने हम कैसे उसको वेटेज को मेंटेन करें दोनों पेपर का, वो बहुत ही ज़्यादा जरूरी हो जाता है। थर्ड आता है paper third, time management, sorry paper third बोलता हूँ, टाइम मैनेजमेंट। थर्ड पॉइंट क्या है, टाइम मैनेजमेंट। तो आपको एग्जाम में आप जितना भी पढ़ लें, है ना, अगर आप एग्जाम में सॉल्व नहीं करेंगे उस चीज़ को, उस टेक्निक से सॉल्व नहीं करेंगे, आपका परफॉर्मेंस आप हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा नहीं देंगे, तब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। रीज़न यही है कि हम टाइम को मैनेज नहीं कर पाते हैं। तो जैसे मैंने बताया कि पेपर वन के लिए एक घंटे मिलेगा आपको, उसी एक घंटे में आपको प्रॉपरली सब पैसेज को पढ़ना है। अब होता यह है कि कई बार पैसेज बहुत लेंदी होता है, हमने देखा है पैसेज, उसमें जो पैसेज होता है जिसको पढ़ के हमें सॉल्व करना रहता है ना, बहुत लेंदी होता है, तो हम उसको लास्ट में पढ़ें, क्योंकि उसको पढ़ने में अगर इतना हम टाइम वेस्ट कर देंगे तो फिर हमारा सॉल्व करने में प्रॉब्लम होगा। अगर आपका मैथ्स वीक है तो आप इसमें पढ़ें, लेकिन जिनका मैथ्स वीक नहीं है, जिनका मैथ्स स्ट्रांग है, जिसको लगता है कि मैथ्स में काम करने से हो जाएगा, तो उसी टाइम आपको डिसीजन लेना है कि एक घंटे में आप मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चन सॉल्व करना है और सब क्वेश्चंस को एक बार तो देखना ही है, ठीक। सेकंड में, सेकंड पेपर की बात करें टाइम मैनेजमेंट में, तो सेकंड पेपर में क्या होता है, हम अपने सब्जेक्ट में इतने ज़्यादा, है ना, डूब जाते हैं, सब्जेक्ट के क्वेश्चंस को देखते हैं, हमें ऐसा लगता है कि क्वेश्चन तो मैं बना ही लूंगा, तो उसमें हम इतना ज़्यादा डूब जाते हैं कि हम एक ही क्वेश्चन को पकड़ के बहुत टाइम तक रख लेते हैं, क्योंकि हमने पढ़ा है उसके बारे में। तो, तो ऐसा भी नहीं करना है। अगर कोई क्वेश्चन लेंदी क्वेश्चन है, मतलब थोड़ा टफ क्वेश्चन है, अगर लेंदी क्वेश्चन है तो उसको आप छोड़ दें, वो लास्ट में ट्राई करें, क्योंकि हर एक क्वेश्चन दो मार्क्स का है। अगर आप कितनों टफ वाला क्वेश्चन भी उसमें बनाते हैं तो भी दो मार्क्स मिलेगा, और इजी वाले क्वेश्चंस को बनाते हैं तो भी आपको दो मार्क्स मिलेगा। तो इजी वाले पे फोकस आप मेनली अगर करते हैं, है ना, जिसको पूरा जो मैंने बताया कि फिफ्टी क्वेश्चन तो इजी रहेगा उसमें से, उसको अगर आप सॉल्व अच्छे से कर लोगे तो आपको क्या हो जाएगा, चांसेस बढ़ जाती है, क्योंकि मार्क्स तो सेम है। तो लेंदी क्वेश्चन से हमें बचना है, है ना, टाइम मैनेजमेंट के केस में, उसमें थोड़ा समझना है अपने आप को कि कौन सा क्वेश्चन आपसे तुरंत बनेगा उसको पहले बनाओ। तो ये कुछ कुछ पॉइंट्स हैं जिसको आपको ध्यान में रखना होगा कि मिस्टेक क्या क्या प्रॉब्लम हो रहा है। पेपर वन को नेग्लेक्ट आपको नहीं कर सकते, है ना। पेपर टू में नेट लेवल को पढ़ो जरूर, बट थोड़ा समझो कि वो सेवेंटी से एटी क्वेश्चन आप सही नहीं बना सकते, उसमें चांसेज है कि सिक्सटी से सेवेंटी क्वेश्चन आपसे बनेंगे, बाकी तो निगेटिव मार्किंग है नहीं, तो चार से पाँच क्वेश्चन या दस क्वेश्चन तक भी आपसे तुक्का लग सकता है बोला जाए, है ना। तो इस प्रकार से अगर आप पढ़ेंगे तो CG SET क्वालिफाइड होना बहुत आसान हो जाता है। मैंने भी अपने टाइम जब मैं दिया था CG SET के एग्जाम में इसी Preparation Strategy को मैंने फॉलो किया था और मैं क्वालिफाइड हूँ, दो बार क्वालिफाइड हूँ CG SET Exam 2017 और 2019 में, मेरा नेट एग्जाम भी क्वालिफाइड है। बट मैं देखो 2017 में मेरा set exam क्वालिफाइड होता है, फिर 2019 में नेट एग्जाम क्वालिफाइड होता, होता है, फिर जा करके फिर 2019 में मैंने set exam दिया तो भी क्वालिफाइड होता है। तो हुआ ये कि मैंने नेट दोनों का प्रिपरेशन किया है, नेट और सेट का, तो मुझे पता चल गया, पता चला कि सेट के एग्जाम तो ऊपर ऊपर से आए हैं क्वेश्चंस, और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को बहुत सारे क्वेश्चंस को उसमें डायरेक्टली कॉपी किया गया है। तो इस चीज़ को भी ध्यान में रखेंगे आप। और जो मैंने बताया कि कितना आपको फोकस करना है पेपर वन और पेपर टू में, ये भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। पेपर वन को नेग्लेक्ट आप नहीं कर सकते। पेपर वन के लिए आपको यूट्यूब में बहुत सारे videos मिल जाएंगे, मेरे भी चैनल पे मैंने अपलोड अपलोड करते जाऊंगा, है ना, videos को, तो उसको भी देख सकते हैं आप। तो ये मेरे अकॉर्डिंग इस पर आपको ध्यान रखना होगा। और इस cut off Marks को भी मैंने एक बार एनालिसिस कर दिया है लगभग, है ना, तो इसको आप देख सकते हैं अपने कैटेगरी वाइज, ठीक है, स्क्रीनशॉट लेकर के देख लें इसको और इसके अकॉर्डिंग आप अपना प्रिपरेशन करें। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा और ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें, क्योंकि assistant Professor का वैकेंसी 2024 में आने के पूरे चांसेस हैं और उससे पहले CG SET Exam जरूर कंडक्ट होगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you.